Hello, good morning students, YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में गुर्जर प्रतिहार शासक रामभद्र एवं मिहिरभोज के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, इससे पहले वाले वीडियोस में हमने नागभट सेकंड और वत्सराज और गुर्जर प्रतिहारों की जानकारी से संबंधित जो स्रोत हैं उनके बारे में, गुर्जर प्रतिहार कौन थे, मंडोर के, उज्जैन के गुर्जर गुर्जर प्रतिहार, इन सब के बारे में पढ़ चुके हैं। ठीक है, तो हम लोग जो भी वीडियो बना रहे हैं वो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। अतः आप वीडियोज को बार-बार देखिएगा और यदि कोई आपको सुझाव देना हो तो आप कमेंट बॉक्स में सुझाव डाल सकते हैं। ठीक है, और यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, वीडियोज़ को लाइक और शेयर करें। ठीक है, तो चलिए पढ़ते हैं गुर्जर प्रतिहार शासक रामभद्र एवं मिहिरभोज। सबसे पहले रामभद्र का इतिहास। तो गुर्जर प्रतिहार शासक नागभट द्वितीय के बाद उसका पुत्र रामभद्र गद्दी पर बैठा था। तो नागभट सेकंड के बारे में हम पहले काफी कुछ पढ़ चुके हैं। ठीक है, तो पहले वाले वीडियोज को आप देखिएगा। अब जो रामभद्र है ये अत्यंत ही दुर्बल शासक था, जिसने मात्र तीन वर्षों तक राज्य किया था। उसके समय में प्रतिहारों को पालों के हाथों परा, पराजय का सामना करना पड़ा था। नारायण पाल के बादल लेख से पता चलता है कि देवपाल ने गुर्जर राजाओं के घमंड को चूर-चूर कर दिया था। यहाँ गुर्जर राजाओं से तात्पर्य रामभद्र से ही है, किंतु अब भी साम्राज्य के कुछ दूरस्थ प्रदेशों पर उसका अधिकार बना हुआ था। ठीक है, तो ये छोटा सा छोटी सी डिटेल थी हमारे पास रामभद्र के बारे में। अब पढ़ते हैं हम मिहिरभोज का इतिहास, जो गुर्जर प्रतिहार शासकों में शक्तिशाली शासक था और इसका समय है 836 से 885 ईस्वी। रामभद्र के पुत्र मिहिरभोज के राज्यारोहण के साथ ही प्रतिहारों की शक्ति दैदीप्यमान हो गई थी। उसने अपने वंश का वर्चस्व बुंदेलखंड में पुनः स्थापित किया तथा जोधपुर के प्रतिहारों का दमन किया। भोज के दौलतपुर ताम्रपत्र अभिलेख से पता चलता है कि प्रतिहार शासक मध्य तथा पूर्वी राजपूताना में अपना वर्चस्व स्थापित करने में सफल रहा था। उत्तर में उसका वर्चस्व हिमालय की पहाड़ियों तक स्थापित हो चुका था, जैसा कि गोरखपुर जिले में एक कलचुरी राजा को दिए गए एक भूमि अनुदान से पता चलता है। ठीक है, मिहिरभोज के दो अन्य नाम जो प्रभास और आदिवराह भी मिलते हैं। मिहिरभोज का सर्वाधिक प्रमुख लेख ग्वालियर का लेख है, जो प्रशस्ति के रूप में है। लेखों के अलावा कल्हण तथा अरब यात्री सुलेमान के विवरणों से भी हमें उसके शासनकाल की घटनाओं के बारे में जानकारी मिलती है।
मिहिरभोज ने कलचुरी तथा गुहिलोतों के साथ मैत्री के संबंध स्थापित किए। मिहिरभोज दो पाल नरेशों देवपाल तथा विग्रहपाल का समकालीन था। तो देखिए स्टूडेंट्स, कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं कि मिहिरभोज है ये कौन से पाल शासक का समकालीन था, तो वो दो पाल शासक थे, वो कौन कौन थे? देवपाल और विग्रहपाल। मिहिरभोज राष्ट्रकूट शासक अमोघवर्ष तथा कृष्ण द्वितीय का समकालीन था। ठीक है, मिहिरभोज ने कन्नौज को अपने राज्य की राजधानी बनाया था। भोज ने वैष्णव धर्म को अपनाया था तथा इसके साथ ही उसने आदिवराह एवं प्रभास जैसी उपाधियां भी धारण की थी। मिहिरभोज गुर्जर प्रतिहार वंश का सर्वाधिक शक्तिशाली शासक था, लेकिन भोज का साम्राज्यवादी लक्ष्य सभी जगह सफल नहीं रहा। वह पाल शासक देवपाल से पराजित हुआ। पूर्व की इस पराजय से निराश न होते हुए उसने अपना ध्यान दक्षिण की ओर केंद्रित किया एवं दक्षिण राजपुताना एवं उज्जैन के आसपास के क्षेत्रों समेत नर्मदा तक अधिकार कर लिया था। अब उसका सामना राष्ट्रकूटों से होता है, जिसके शासक ध्रुव द्वितीय ने उसके विजय अभियानों पर रोक लगाई थी। ठीक है, शक्तिशाली पाल शासक देवपाल की मृत्यु के बाद राजनीतिक परिदृश्य में परिवर्तन हुआ तथा राष्ट्रकूटों ने बंगाल पर आक्रमण किया। भोज ने कमजोर नारायण पाल को पराजित किया, उसके पश्चिमी क्षेत्रों के बड़े भागों पर अधिकार कर लिया। इस विजय से प्रेरित होकर भोज ने राष्ट्रकूट शासक कृष्ण तृतीय पर भी आक्रमण कर दिया और कृष्ण तृतीय को नर्मदा के किनारे पराजित कर मालवा पर अधिकार कर लिया था। ठीक है, अब देखिएगा आता है मिहिरभोज का साम्राज्य विस्तार। भोज का विशाल साम्राज्य उत्तर पश्चिमी सतलज, उत्तर में हिमालय की पहाड़ियों, पूर्व में बंगाल, दक्षिण तथा दक्षिण पूर्व में बुंदेलखंड तथा वत्स के क्षेत्र, दक्षिण पश्चिम में नर्मदा तथा सौराष्ट्र एवं पश्चिम में राजपूताना के हिस्सों तक फैला हुआ था। भोज का शासनकाल काफी लंबा छियालीस वर्षों तक का था। अरब यात्री सुलेमान ने उसकी उपलब्धियों का उल्लेख किया है। कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि अरब यात्री सुलेमान किसके काल में आया था, वह आपका मिहिरभोज। और सुलेमान ने मिहिरभोज के शासनकाल का विस्तृत वर्णन किया है, जो इस प्रकार है। इस राजा के पास बहुत बड़ी सेना है, अन्य किसी राजा के पास उसके जैसी अश्व सेना नहीं है। वह अरबों का सबसे बड़ा शत्रु है, यद्यपि वह अरबों के राजा को सबसे बड़ा राजा मानता है।
भारत के राजाओं में उससे बड़ा इस्लाम को कोई दूसरा शत्रु नहीं है। इस्लाम का कोई दूसरा शत्रु नहीं है। वह अपार धन एवं ऐश्वर्य युक्त है। भारत में उसके अतिरिक्त कोई राज्य नहीं है जो डाकुओं से इतना सुरक्षित हो। भोज के लेखों तथा मुद्राओं पर अंकित आदि वराह उपाधि यह सूचित करती है कि देश को मल्लच्छों अर्थात अरबों से मुक्त कराना वह अपना पुनीत कर्तव्य समझता है। अरब इससे बहुत अधिक डरते थे। 915-16 ईस्वी में सिंध की यात्रा करने वाले मुस्लिम अल मसूदी यहाँ तक लिखता है कि अपनी शक्ति के केंद्र में अरबों ने एक सूर्य मंदिर को तोड़ने से बचा रखा था। जब भी प्रतिहारों के आक्रमण का भय होता था तो वे उस मंदिर की मूर्ति को नष्ट कर देने का भय पैदा कर अपनी रक्षा कर लेते थे। बिलादुरी कहता है कि अरबों को अपनी रक्षा के लिए कोई सुरक्षित स्थान मिलना ही कठिन था। उन्होंने एक झील के किनारे अल हिंद सीमा पर अल महफूज नामक एक शहर बसाया था, जिसका अर्थ सुरक्षित होता है। इन सभी विवरणों से स्पष्ट हो जाता है कि भोज ने पश्चिम में अरबों के प्रसार को रोक दिया था। अपने इस वीर कृत्य द्वारा उसने भारत भूमि की महान सेवा की थी। ठीक है, तो देखिएगा ये गुर्जर प्रतिहारों के जो शासक थे रामभद्र और मिहिरभोज, इनके बारे में अपन लोगों ने यहाँ पे पढ़ाई की। और इसी प्रकार से आपको और भी इंफॉर्मेशन मिलती रहेगी, तो बने रहें यूट्यूब चैनल IndiaOldDays पे।